इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहाँ पर एक एक करके चलेंगे दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ़ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हैशटैग we support India. पहली बड़ी खबर दोस्तों बताते चलें। एक तरफ़ जहाँ पीएम मोदी यहाँ पर वर्ल्ड कप का फाइनल देखने के लिए अहमदाबाद पहुँचे, वहीं यहाँ पर बताते चलें, कांग्रेस पार्टी ने इस बीच कर दिया है ऐसा ट्वीट कि मचा हड़कंप बीजेपी के अंदर। जी हाँ दोस्तों, एमपी कांग्रेस ने ट्वीट किया और लिखा कि मोदी स्टेडियम में राहुल की धूम। यहाँ पर राहुल का मतलब है केएल राहुल। केएल राहुल ने आज अच्छा प्रदर्शन किया है, जिसके बाद यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने यह ट्वीट किया है। और वहीं दूसरी तरफ़ आप लोगों को बताते चले, यहाँ पर रिटायर्ड कर्नल ने यहाँ पर पीएम मोदी को घेरा है और कहा कि उत्तरकाशी की टनल में आठ दिन से 40 मजदूर फंसे हैं, लेकिन श्रीमान वर्ल्ड कप देखने में व्यस्त हैं। दिनेश कुमार की तरफ़ से ये बयान आया है, जो कि रिटायर्ड कर्नल हैं। दोस्तों ये यहाँ पर खबर है, अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में महत्वपूर्ण राय जरूर बताइएगा कमेंट करके। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। CJI के ऊपर आखिर किसका है इतना ज्यादा दबाव कि देना पड़ा है CJI को ऐसा बयान। कहा, मैं कोई जादूगर नहीं हूँ जो न्यायालय की या देश की सभी समस्याओं को एक पल में हल कर सकता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये बयान दिया CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने, जिसके बाद सोशल मीडिया पर वे ट्रेंड करने लगे। इस पूरे मामले पर रिटायर्ड आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि अपेक्षाओं के बोझ के तले दबे CJI चंद्रचूड़ कमर्ठ हैं, ईमानदार हैं, भ्रष्ट व्यवस्था को हिलाने का मादा भी रखते हैं, अहंकारी सत्ता की आग की किरकिरी बने हैं, निजी सुरक्षा भी मुद्दा है। इन सब व्यवधानों उलझनों के अधीन कोई भी बोझिल महसूस कर सकता है। हमें अपने CJI का हौसला बढ़ाना चाहिए। ये यहाँ पर रिटायर्ड आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने ट्वीट किया है। बताते चले, कई मौकों पर देखा गया है कि CJI कई अहम फैसले देते हैं और बिना किसी दबाव के काम करते हैं, ईमानदारी के साथ में काम करते हैं। कई मौकों पर केंद्र की मोदी सरकार को फटकार भी लगाते हैं। और यहां पर ये देख सकते हैं कि CJI को लेकर के बड़ी खबर आई है सामने। अगर आप लोग भी CJI के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और अपडेट बताते चलें दोस्तों, पीएम मोदी ने आज तक कभी भी अपने काम के नाम पर वोट नहीं मांगा। जब भी पीएम मोदी भाषण देते हैं तो उनके मुंह से सिर्फ और सिर्फ एक ही शब्द सुनाई पड़ता है, वो है कांग्रेस। जी हां दोस्तों, कांग्रेस ने ये किया, कांग्रेस ने वो किया, लेकिन खुद क्या किया ये नहीं बताते हैं। इसी क्रम में बताते चलें, पीएम मोदी ने एक रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष मेरे पिता पर कल टूट पड़े, मेरे पिता को गाली दी, उन्हें गुजरे हुए 40 साल हो चुके हैं। खड़गे जी आप तो ऐसे नहीं थे, आपका हाल ऐसा कैसे हो गया? ये पीएम मोदी ने बातें कही एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए, जिस पर एक सोशल मीडिया यूजर ने कहा है कि गांधी जी को गुजरे 75 वर्ष हो गए, नेहरू को गुजरे उनसठ साल हो गए, इंदिरा गांधी को गुजरे उनतालीस साल हो गए, लेकिन फिर भी बीजेपी वाले उनको यहाँ पर कोसते हैं, तरह-तरह की बातें कहते हैं, तब आप चुप रहते हैं, अब आपको बुरा लगा। ये यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों पूरा मामला है। आप लोग भी अपनी राय इस खबर को लेकर के महत्वपूर्ण राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। एक और अपडेट आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, विधेयकों को मंजूरी देने में राज्यपालों की देरी पर तमिलनाडु केरल सरकारों की याचिका पर कल सुनवाई करेगा सुप्रीम कोर्ट। हलचल तेज हो गई है, बड़ी खबर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट कल तमिलनाडु और केरल सरकार की दो अलग-अलग याचिकाओं पर सुनवाई करेगा, जिसमें विधानसभाओं के द्वारा पारित विधेयकों को मंजूरी देने में संबंधित राज्य के राज्यपालों के द्वारा देरी का आरोप लगाया गया है। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ याचिकाओं पर सुनवाई करने वाली है। राज्यपाल आर एन रवि के द्वारा लौटाए गए बिलों के कुछ दिनों के बाद तमिलनाडु विधानसभा ने एक विशेष बैठक में 10 विधेयकों को एक बार फिर से अपनाया है और यहां पर राज्यपाल के पास पुनर्विचार के लिए फिर से वे 10 विधेयक भेज दिए गए हैं, जो कि उन्होंने नकार दिए थे और लगातार सरकार के कामों में अड़ंगा लगाया जा रहा है राज्यपालों के द्वारा। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री आमने सामने हैं। कई राज्यों के अंदर विपक्षी पार्टियों का आरोप है कि राज्यपालों के जरिए केंद्र की मोदी सरकार यहाँ पर शासन करना चाहती है राज्य पर, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है क्योंकि पूरा मामला है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में और CJI कर रहे हैं सुनवाई। एक और बड़ी खबर बताते चलें, प्रियंका गांधी का बड़ा आरोप, कहा भाजपा, बीआरएस और ओवैसी की एआईएमआईएम के बीच में सियासी साठगांठ है। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है। तेलंगाना विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी का दावा है कि सत्तारूढ़ बीआरएस की विदाई इस बार तय है। एआईएमआईएम पर यहां पर जबरदस्त तरीके से प्रियंका गांधी ने निशाना साधा है। बताते चले, कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी ने आरोप लगाया है कि तेलंगाना विधानसभा चुनाव में बीआरएस हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी के नेतृत्व वाली एआईएमआईएम और भाजपा मिली भगत से काम कर रहे हैं। इन तीनों ही पार्टियों का गठबंधन है। ये यहां पर प्रियंका गांधी ने जबरदस्त तरीके से दोस्तों निशाना साधा है बीआरएस, ओवैसी की पार्टी पर और बीजेपी पर, और यहां पर लगाया है इन तीनों ही पार्टियों के गठबंधन का आरोप। इसके साथ ही प्रियंका गांधी ने दोहराया है कि राज्य के अंदर बीआरएस की विदाई हो रही है और हम पूर्ण बहुमत की सरकार राज्य के अंदर बना रहे हैं। प्रियंका गांधी ने यह तमाम बातें एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कही हैं। दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं।
राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर के सियासी सरगर्मी काफी तेज हो गई है। जी हां दोस्तों, Rahul Gandhi ने कहा अब देश को बदलने का समय है। खबर बताते चले आप लोगों को, राजस्थान में मतदान में अब एक हफ्ते से भी कम का समय बचा है। यहां पर कांग्रेस की तरफ से जहां चुनाव प्रचार की कमान अब Rahul Gandhi ने संभाल ली है, तो दूसरी तरफ पीएम मोदी बीजेपी के लिए जमकर के प्रचार कर रहे हैं। और इसी क्रम में आप लोगों को यहां पर बताते चलें, Rahul Gandhi ने जबरदस्त तरीके से निशाना साधा है केंद्र की मोदी सरकार पर। दोस्तों जानकारी के लिए बताते चले, यहां पर Rahul Gandhi ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि अब देश को बदलने का समय आ गया है। दोस्तों Rahul Gandhi ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा। Rahul Gandhi ने यहां पर आरोप लगाया है कि मोदी सरकार अपने मित्र के लिए ही सरकार चला रही है और एक एक करके सभी सरकारी कंपनियों को बेचे जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी यहां पर जाति आधारित जनगणना नहीं करा सकते हैं क्योंकि वे अडानी के लिए काम करते हैं। कांग्रेस सरकार आते ही जाति आधारित जनगणना करवाई जाएगी। ये यहां पर Rahul Gandhi ने एक बार फिर से अपने वादे को दोहराया है। दोस्तों ये यहां पर इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी दोस्तों, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को दोस्तों ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।